सनातन मान्यताओं के अनुसार महाशिवरात्रि को बहुत ही पवित्र और महत्वपूर्ण माना गया है। साल भर शिव भक्त महाशिवरात्रि का बड़ी ही उत्सुकता के साथ इंतजार करते हैं। हर साल में आने वाली फाल्गुन माह की कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि पर महाशिवरात्रि का व्रत किया जाता है और इस साल यानी 2024 में शिवरात्रि का पर्व 8 मार्च शुक्रवार के दिन मनाया जाएगा। मान्यताओं के अनुसार देवी पार्वती ने शिवजी की उनको पति रूप में पाने के लिए कठोर तपस्या की थी, जिससे शिवजी प्रसन्न हुए और पार्वती जी को अपनी पत्नी के रूप में स्वीकार किया। इसलिए ये दिन शिव-शक्ति के मिलन के रूप में मनाया जाता है, क्योंकि मान्यताओं के अनुसार इसी तिथि पर भगवान शिव और माता पार्वती का विवाह हुआ था और इस दिन भक्त पूरे विधि विधान से mahadev और माता पार्वती का पूजन करते हैं। लेकिन इसके साथ ही कुछ अन्य कारण भी हैं जो शिवरात्रि को खास बनाते हैं। तो आइए जानते हैं शिवरात्रि के पर्व में और क्या खास है। दरअसल माना जाता है कि शुरुआत में भगवान शिव का केवल निराकार रूप था। शिव पुराण में वर्णन मिलता है कि महाशिवरात्रि के दिन शिवजी पहली बार शिवलिंग के रूप में सृष्टि में प्रकट हुए थे और ये एक ऐसा शिवलिंग था जिसका ना तो आदि और ना ही अंत था। साथ ही ये भी माना जाता है कि भगवान शिव के इस रूप का सबसे पहले ब्रह्मा जी और भगवान विष्णु ने पूजन किया था। यही कारण है कि महाशिवरात्रि के विशेष अवसर पर खास तौर से शिवलिंग की पूजा की जाती है। जैसा कि शिवरात्रि के नाम से ही स्पष्ट होता है कि शिवरात्रि का अर्थ है भगवान शिव को समर्पित रात्रि। माना जाता है कि महाशिवरात्रि की रात पृथ्वी का उत्तरी गोलार्ध इस प्रकार अवस्थित होता है कि मनुष्य के अंदर की ऊर्जा प्राकृतिक रूप से ऊपर की ओर जाने लगती है और यह एक ऐसा दिन है जब प्रकृति मनुष्य को उसके आध्यात्मिक शिखर तक ले जाने की सहायता करती है। यही कारण है कि महाशिवरात्रि को पूरी रात जागने का विधान है और इस दिन शिव भक्त भगवान शिव का ध्यान करते हुए पूरी रात जागरण करते हैं, जिससे साधक अपनी आध्यात्मिकता के शिखर तक पहुंच सके। तो आपको ये जानकारी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए देखते रहे n27bhakti।